Hello my YouTube family, welcome back to Aaru's mom kitchen. I hope कि आप सब अच्छे होंगे। तो आज हम बनाएंगे चना चाट, बिल्कुल वैसा ही जैसा कि हमें ट्रेनों में मिलता है, जो कि खाने में बहुत ही अच्छा लगता है, जिसको देखते ही मुंह में पानी आने लगता है। तो चलिए देख लेते हैं रेसिपी। तो इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 250 ग्राम काला च-, काला चना लिया था, जिसको कि मैंने रात भर सोक कर लिया है। आप अगर आपके पास टाइम ना हो तो कम से कम छः घंटे के लिए इसको ज़रूर सोक करें। और सोक करने से जो है ये जल्दी कुक हो जाता है। और उसके बाद इसको एक प्रेशर कुकर में ट्रांसफ़र कर देंगे। और उसके बाद इसमें मैंने एक कप के करीब पानी डाला है। फिर थोड़ा सा इसमें नमक ऐड करेंगे बस, और अब इसमें कुछ भी ऐड नहीं करेंगे, बस नमक ऐड करके प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा देंगे और लो फ्लेम पे चार विसल आने तक इसको कुक कर लेंगे। तब तक हम कुछ सब्जियां कट कर लेते हैं जो कि हम इसमें ऐड करेंगे, जिससे कि ये और हेल्दी और टेस्टी लगेगा। तो यहाँ पर मैंने एक प्याज लिया है जिसको कि मैंने छील लिया था, तो उसको एकदम छोटे-छोटे टुकड़ों में हम इसको चॉप कर लेंगे, एकदम फाइन चॉप करेंगे जैसा कि हमें ट्रेनों में मिलता है। तो बस इसको अच्छे से हम इसको चॉप कर लेते हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पे एक टमाटर लिया है, तो उसका जो ऊपरी जो हिस्सा होता है जिसको कि हम उसका जड़ बोलते हैं, उसको काट लेंगे और निकाल देंगे। उसके बाद टमाटर को भी एकदम छोटे-छोटे टुकड़ों में हम इसको चॉप कर लेंगे। आप चाहें तो उसको चॉपर में भी चॉप कर सकते हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पे कुकुम्बर लिया है, तो उसको भी छील लेंगे और छील के फिर उसको भी अच्छे से एकदम छोटे-छोटे टुकड़ों में चॉप कर लेंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पे नींबू लिया है। नींबू इसमें ऐड करना मस्ट है, क्योंकि जब चना चाट जो है खट्टा खट्टा थोड़ा सा ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो यहाँ पर मैंने नींबू के दो स्लाइसेस लिए हैं और फिर मैंने यहाँ पे तीन हरी मिर्च ली थी, तो उसको भी मैंने ऐसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अगर आप ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं तो ज़्यादा हरी मिर्च ले लीजिए। और उसके बाद धनिया पत्ती को भी चॉप कर लेंगे। तो बस ये हमारी सारी सब्जियाँ जो है वो कट के रेडी हो चुकी हैं। तो अब हम चना चाट के लिए कुछ मसाले रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच हल्दी पाउडर लिया है, एक चम्मच हम यहाँ पे भर के धनिया पाउडर लेंगे और एक चम्मच ही मैंने यहाँ पे जीरा पाउडर लिया है। एक चम्मच ही मैं यहाँ पे गोल की पाउडर ले रही हूँ, क्योंकि मैं इसमें लाल मिर्ची पाउडर ऐड नहीं करूँगी, तो ये तीखे के लिए अच्छा होगा। आप चाहें तो यहाँ पे लाल मिर्ची पाउडर भी ले सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे आधा चम्मच गरम मसाला लिया है, आधा चम्मच मैं यहाँ पे आमचूर पाउडर ऐड कर रही हूँ, क्योंकि इससे थोड़ा खट्टा खट्टा टेस्ट आएगा तो और भी इसका टेस्ट अच्छा लगता है। और उसके बाद मैंने यहाँ पे आधा चम्मच चाट मसाला लिया है। तो अगर आपके पास आमचूर पाउडर या चाट मसाला ना हो तो आप स्किप कर सकते हैं, बट है तो ज़रूर ऐड करें। उसके बाद मैंने यहाँ पे दो चम्मच मस्टर्ड ऑयल लिया है, उसको अच्छे से गर्म होने देंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पर एक चम्मच जीरा ऐड किया है और फिर हम इसमें थोड़ा सा हींग ऐड करेंगे, क्योंकि हींग जो है चने वने के साथ ज़रूर ऐड करना चाहिए, इससे इसका टेस्ट अच्छा आता है और ये डाइजेशन के लिए भी अच्छा होता है। उसके बाद जो हमने पाउडर मसाले रेडी करके रखे थे उसको तेल में डाल देंगे, तो एक दो मिनट के लिए भून लेंगे और उसके बाद जो हमने चने जो बॉयल किए थे उसको इसमें ऐड कर देंगे और फिर इसको अच्छे से चलाएंगे, अच्छे से मसालों के साथ इसको कोट कर लेंगे, जिससे कि मसाले जो है अच्छे से मिल जाए चने में। और दो से तीन मिनट के लिए इसको अच्छे से कुक करेंगे। उसके बाद इसमें नमक डाल देंगे। नमक ध्यान से डालें क्योंकि हमने पहले भी नमक ऐड किया था चने में, तो नमक यहाँ पे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लें। और उसके बाद इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे एक बार नमक के साथ। तो ये हमारा चना जो है वो बनके तैयार हो चुका है। बट अभी हम इसमें कुछ सब्जियां ऐड करेंगे जिससे कि ये और टेस्टी बन जाए। तो बस इसको एक बॉल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और फिर जो हमने खीरा, टमाटर, प्याज, हरी मिर्च, धनिया पत्ती जो चॉप करके रखी थी उसको उसमें डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने सारी सब्जियाँ ऐड कर दी हैं और उसके बाद इसमें नींबू का जूस ऐड करेंगे, जो कि मस्ट है नींबू ऐड करना, क्योंकि इससे इसका टेस्ट बहुत ही इन्हांस हो जाता है। तो बस इसमें नींबू जो है वो ऐड कर देंगे और फिर अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो यकीन मानिए दोस्तों, ये सुबह का ब्रेकफास्ट के लिए बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी ऑप्शन होता है और आप इसको कभी भी बना के खा सकते हैं। चाय के साथ ये बहुत ही टेस्टी लगता है। आप अगर कहीं ट्रैवलिंग में भी जा रहे हैं तो आप चने को रेडी करके रख लीजिए और सब्जियों को, प्याज टमाटर को अलग से रख लीजिए और फिर आप इसको मिक्स करके खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसको टिफ़िन में भी दे सकते हैं, टिफ़िन में भी ये बहुत ही अच्छा लगता है। तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आई हो और एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए और फिर मुझे कमेंट करिए। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक एंड शेयर करना मत भूलिए।